हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब तो आज की वीडियो में हम बनाना सीखेंगे बहुत ही जादा स्वादिश्ट पाइनापल हल्वा तो जानते हैं इसे कैसे बनाते हैं सबसे पहले हम मीडियम फ्लेम करेंगे अपनी गैस की और उस पर हम एक पैन रखेंगे मीडियम फ्लेम पे ही पकेगा यह पूरा हर्वा पहुत ही प्यार से पकता है दीरे दीरे इसमें हम डालेंगे आदा कप घी यहां मैंने एक कप लिया है पर पहले मैं आदे कप से शुरू करूंगे और बाकी के बच्चे आदे कप काम बाद में इस्तिमाल करेंगे अब हम घी घरम होने के बाद इसमें डालेंगे काजू के टुकड़े और किश्मिश घी में हम इसको अच्छे ज़र रोस्ट कर लेंगे इसे हम बीच बीच में ऐसे हिलाते रहेंगे ताकि इवन्ली यह रोस्ट हो जाए इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक हमाई किश्मिश एक्दम फूल के अंगूर जैसी न हो जाए दिखो जैसे मेरी अंगूर जैसी शेप की होगए किश्मिश ते अच्छा से पक चुकिया असका मतलब तो मैं इसको घी से निकाल लोंगी घी पैन में रहने देंगे अब हम इसमें डालेंगे सूजी एक कप मैंने अपने घी में सूजी डाल दिया उसी घी में डाल दिया कुछ भी वेश नहीं होगा अब हम सूजी को भी इसमें अच्छे से रोस्ट कर लेंगे बहुत ही दे पांच-छे मिनट लगा कि इसको अच्छे से मिक्स करते रहें और पर हम सूजी को एकदम ब्राउन नहीं करेंगे हम इसमें डालेंगे केसर मैंने इसमें 10-15 केसर के स्ट्रैंड डाल दी है अभी हम इसको लगाता है फिर से रोस्ट करेंगे थोड़ी दिर दो से चार मिन अभी मेरी रोस्ट हो गई है तो अब मैसमें डालांगी फ्रेश पाइन करेंगे ताकि हल्वा और पाइनापल एक समान हो जाए तो आदे कबसे जादा मीठा अच्छा नहीं लगता है तो आदे कबसे हल्की से जादा और चीनी आप डालेंगे और इसे अब ऐसे मिक्स करते रहेगा जब तक चीनी हमारी इसमें मेल्ट नहीं हो जाती यह हल्वा जो है मांगता है कि अब इसे बहुत ही जादा प्यार से आराम से हौले हौले पकाईए देखिए चीनी इसमें हमारी मेल्ट हो गई है थोड़ी बहुत अबी भी है तो मैं अब इसे और थोड़ा पकाऊंगी अब इसमें मैं अपनी वोस्टिट ड्राइफ्रूट डालूंगी देखो किश मिश पहले हमारी कैसे अंगोज की तरह फूल गई थी लेकिन अब वो नॉर्मल साइस की हो गई है इसे हम अच्छे से एक बरी फिर से मिलाकर एक कर लेंगे हमारा सब कुछ अच्छे से पक गया है अब इसमें हम पिंच ओफ सॉल्ट डालेंगे जड़ा सा सॉल्ट डालेंगे ताकि वह फलेवर इन्हांस हो जाए और इसमें फिर हम डालेंगे 140 पून इलाइची पाउडर ग काड़िमम की बहुत ही ज़्यादा अच्छ भाएगी समय केसर हैं काड़िमम हैं रोस्टेट ट्राइफ्रूट्स हैं बहुत ही ज़्यादा रिज हल्वा बनता है यह को अ Jaw my एकदा मुझ में घुल जाता है ऐसा हल्वा बनता है कि दिखिए बहुत ही शांदार कलर भी आ गया केसर और पाइनपनी तरह इसमें डालेंगे दो कप पानी एक कप सुझी लिए तो दो कप पानी डालेगा अगर आपने मुटी सुझी लिए तो आपको शायद थोड़ा और पानी डालना पड़ जाए पड़ देख लेजे का एक बढ़ी पनने के बाद इसको मैं एक बड़ी पानी में थोड़ा सा मिक्स करके बचावा आधा कटोरी घी उपर से डाल देंगे बहुत ही ज़्यादा लाजवा गी से भरा हल्वा मज़िदर अब इसमें घी मिक्स निकरेंगे घी वस उपर से डाल के सो कवर कर देंगे अब जो है मैं इसको मिक्स करूंगी घी और पानी को हल्वे के अंदर क्या मज़ेदार रंगा है इसका क्या सॉफ्ट हल्वा लग रहा है एकदम ऐसे रिज येकीन मानिये बहुत ही जादा बहुत ही जादा चल रहा हो बनता है बन अफ दे फेवरिट हल्वा है मेरा इसे हमने मुंबए में एक सॉफ इंडियन डेस्टरांग में कहा थो तब से मेरा फेवरिट हल्वा बन चुका है ये जादी सॉफ इंडियन हल्वाई है इजै नौथ इंडिया में कम बना जाता है बड ये साथ इंडिया की बहुत ही ज्यादा अच्छी इन्वेंचन आगाँगी बहुत ही ज्यादा चल रहा है कितना सॉफ्ट एंड रिच है क्या कलर आए वाह इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा है एक दम मुं में मेल्ट हो जाता है यह पाइन आपल भी आपके एक दम सॉफ्ट हो जाते हैं देखिये पिक स्पून होगा खाईए आप भी मज़ा लीजे और हमें बताईए आपको कैसे लगा थैंक यू वाचिंग अगर पसंद आई है तो प्लीज सब्सक्राइब करें और शेयर करेंगा